जिला सिरमौर की निर्मल ग्राम पंचायत दिलमन ने बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के लिए एक अच्छा संदेश देते हुए अनूठी पहल की है। पंचायत ने सुकन्या योजना के तहत अपनी पंचायत की एक से दस वर्ष तक की 20 कन्याओं के नाम एफडीआर करवाई है। आपको बता दें कि पंचायत ने इन कन्याओं की सुकन्या योजना के तहत करवाई गई एफडीआर के लिए अपने स्तर पर ही धन एकत्रित किया है। पंचायत की इस पहल का मुख्य उद्देश्य पंचायत वासियों को बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के प्रति जागरूक करना है, जिसके लिए पंचायत ने सुकन्या योजना की पहली किस्त अपने स्तर पर ही पोस्ट ऑफिस में जमा करवाई है। पंचायत की इस पहल से पंचायत वासियों ने प्रसन्नता जताई है और अपनी बेटियों की पंचायत द्वारा आरंभ की गई सुकन्या योजना की आगामी किस्तें स्वयं देने का भी वादा किया है। वहीं इस योजना के लिए धन मुहैया करवाने के लिए पंचायत ने स्थानीय पटाखा फैक्ट्री के एमडी का आभार जताया है। निर्मल ग्राम पंचायत दिलमन की प्रधान पूनम ठाकुर ने बताया कि बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के तहत दिलमन पंचायत ने पंचायत की 20 बेटियों के नाम पाँच पाँच हजार रुपए की एफडीआर सुकन्या योजना के तहत करवाई है और इसके लिए लोगों को भी जागरूक किया है और बेटियों के माता पिता ने इसकी अगली किस्त स्वयं ही जमा करवाने का वायदा किया है। इसके लिए धन मुहैया करवाने पर स्थानीय पटाखा फैक्ट्री के एमडी का आभार जताया।
बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ योजना के तहत हमारी पंचायत ने एक नई पहल की है, जिसमें कि सुकन्या योजना के तहत हमारी पंचायत ने 20 बच्चियों के नाम एफडीआर करवाई है, जिसके लिए कि पंचायत ने अपने लेवल पर फंड इकट्ठा कर, करा और लोगों में एक जागरूकता फैलाई, जिस वजह से कि लोगों ने ना केवल अपनी बच्चियों के नाम जो पहले की थी उनके नाम भी एफडीआर तैयार करवाई है और इसके लिए आज बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत हमारी पंचायत इस योजना में काफ़ी काम कर रही है। सुकन्या योजना में हमने जो है पाँच पाँच हज़ार की एफडीआर पहले तैयार करके दी है और इसके बाद लोगों ने जागरूक होकर इसकी अगली जो किश्तें हैं वो खुद देने के लिए हमारे से वादा किया है और वो इसमें काम करेंगे। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के योजना के तहत जो भी एफडीआर हमने की है उसके लिए फंड जो हमने इकट्ठा किया वो विशेष तौर से एमडी साहब पटाखा फैक्ट्री के, उनका मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगी, जिन्होंने हमारा इतना सहयोग किया और हमें एक नई पहल शुरू करने के लिए अवसर दिया।